Hello Friends, क्या हाल है आप सबका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है विटामिन का, ठीक है। आज के टॉपिक में हम विटामिन से रिलेटेड हर छोटे बड़े क्वेश्चंस को करेंगे, कैसे इसमें इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्या इनमें हमारे क्या इनका हमारे शरीर में योगदान रहता है, ठीक है। तो उन सबको पढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। तो विटामिन टॉपिक, विटामिन के बारे में आप सबने सुन भी रखा होगा, पढ़ भी रखा होगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो आज इसमें हम पूरी इसके हर छोटी बड़ी बात को हम इससे रिलेटेड जो भी हर छोटी बड़ी बात है उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो विटामिन जैसे कि आपने सुन रखे होंगे, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin K, इन सब के बारे में आपने सुन रखा होगा, ठीक है, थोड़ा बहुत जानते भी होंगे। उससे पहले हम करेंगे विटामिन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। और डायरेक्ट पूछे जाएंगे कि भाई विटामिन जो भी अभी हम करने वाले हैं, विटामिन का ये कार्य है, ये कार्य नहीं है, ये सब का ये सब बातें अभी हम पढ़ेंगे, ये डायरेक्ट पूछी जाएंगी, ठीक है। तो ए बी सी डी तक पहुंचने से पहले हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं वो कर लेते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि भाई विटामिन की खोज किसने की। तो विटामिन की खोज किसने की, नोट कर सकते हैं आप कॉपी पेन लेकर। विटामिन की खोज लुनिन ने, ठीक है, लुनिन के द्वारा विटामिन की खोज की गई, ठीक है। लेकिन इस यहाँ पर बहुत ही डाउट रहता है बच्चों को विटा कि विटामिन की खोज तो लुनिन ने नहीं की, आपने सुन रखा होगा सी फंक, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूं कि विटामिन की खोज तो लुनिन ने की थी, लेकिन विटामिन जो टर्म है वो किसके द्वारा दी गई थी, सी फंक के द्वारा, ठीक है। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछे कि term vitamin was given by, तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी फंक, ठीक है, उन्नीस सौ बारह में। तो यहाँ पे क्या कंफ्यूजन है उसको दूर करते हैं। विटामिन की खोज लुनिन ने, लेकिन जो term vitamin है वो किसके द्वारा दिया गया, सी फंक के द्वारा, ठीक है। इससे पहले विटामिन से पहले विटामिन को किस नाम से जाना जाता था? जब लुनिन ने खोज की तो लुनिन ने क्या बताया थी कि ये हमारे शरीर के एसेसरी फैक्टर हैं, एसेसरी फैक्टर हैं, ठीक है।
तो विटामिन से पहले विटामिन को किस नाम से जाना जाता था? एसेसरी फैक्टर के नाम से। और विटामिन टर्म किसने दी? सी फंक ने 1912 में, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन आपका दूर हो जाना चाहिए यहाँ पे कि एसेसरी फैक्टर की खोज किसने की? लुनिन ने, या फिर विटामिन की खोज किसने की? लुनिन ने। अगर ऑप्शन में आपको दोनों मिलते हैं लुनिन और सी फंक, और क्वेश्चन पूछ रखा है कि विटामिन की खोज किसने की, तो आप लुनिन राइट टिक करना, ठीक है। अगर आपको पूछ रखा है कि भाई term vitamin किसके द्वारा दी गई? सी फंक के द्वारा, ठीक है। तो आप वो क्वेश्चन ध्यान रख लेना कि किस प्रकार क्वेश्चन पूछा गया है, वो आप वहां पे देख के और उसके बाद राइट टिक करना, ठीक है। तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि पूछता है कि विटामिन क्या है। विटामिन जैसे ऑप्शन दे देगा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड, इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। तो उस प्रकार पूछते हैं कि विटामिन is a, vitamin एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, विटामिन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि विटामिन क्या है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो विटामिन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि विटामिन कितने प्रकार के होते हैं। विटामिन कितने प्रकार के होते हैं उससे जान उसको जानने से पहले हम एक बात और यहाँ पे जानते हैं कि विटामिन कई बार पूछ लिया जाता है कि विटामिन से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, तो इसका आंसर क्या होगा? नहीं, विटामिन से हमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती, ठीक है। ये सारे के सारे हमें हम बाहर से लेते हैं, ठीक है, जैसे कि फलों, सब्जियों, हरी सब्जियों, अंडों के द्वारा हम विटामिन को लेते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि क्या विटामिन से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, नहीं, विटामिन से हमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती। लेकिन क्या है कि जो भी ऊर्जा संबंधी रासायनिक अभिक्रियाएं हैं हमारे शरीर में, जो भी ऊर्जा संबंधी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं वो सारी की सारी कौन हैंडल करता है? विटामिन करते हैं, ठीक है। तो विटामिन से हमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती, लेकिन जो भी ऊर्जा संबंधी रासायनिक अभिक्रियाएं हैं वो सारी की सारी विटामिन करवाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जानते हैं कि विटामिन कितने प्रकार के होते हैं। तो विटामिन दो प्रकार के होते हैं, आपने सुन भी रखा होगा कि फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा विटामिन फैट सोल्यूबल है और कौन सा विटामिन वाटर सोल्यूबल है, ठीक है। तो वाटर सोल्यूबल में कौन से कौन से विटामिन आते हैं? इसमें विटामिन आते हैं आपके बी एंड सी, ठीक है। बी और सी विटामिन वाटर सोल्यूबल है, और फैट सोल्यूबल कौन से विटामिन है आपके? ए, डी, के, ई, ठीक है। तो फैट सोल्यूबल हो गए ए, डी, के, ई और water soluble B and C. अगर क्वेश्चन पूछे कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन फैट सोल्यूबल है, और ऑप्शन हो जाएंगे आपके ए, बी, सी या इनमें से कोई नहीं, ठीक है।
इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन फैट सोल्यूबल है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Vitamin A, ठीक है। इस प्रकार ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं विटामिन की टाइप से। तो दो टाइप हो गई, फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल। वाटर सोल्यूबल में कौन से विटामिन आते हैं आपके? Vitamin B and C. Fat soluble में vitamin A, D, K, E, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक इंट्रो विटामिन के बारे में, ठीक है। और इससे आगे हम बढ़ते हैं, एक चार्ट के थ्रू सब सारे के सारे विटामिन्स को पढ़ेंगे कि vitamin A से कौन सा रोग होता है और vitamin A का रासायनिक नाम, केमिकल नेम क्या है, ठीक है। तो इस प्रकार हम उसको, इन सबको एक चार्ट के थ्रू पढ़ेंगे, उनके लिए कौन से खाद्य पदार्थ फायदेमंद होते हैं, कौन से पदार्थ खाने से हम खाद्य पदार्थ खाने से उन विटामिन की कमी हमारे शरीर में पूरी हो जाती है। तो उन सबको एक चार्ट के थ्रू अभी हम पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, इससे आगे हम अभी करते हैं। तो ये है दोस्तों हमारा चार्ट, ठीक है। ये विटामिन्स, ये इनके केमिकल नेम और ये है डिजीज, इनसे कौन सी बीमारियां होती है और ये इनके सोर्सेज, स्रोत, कौन से खाद्य पदार्थ खाने से हमारी ये विटामिन्स की पूर्ति होती है, ठीक है। इनको हम एक एक करके अभी समझते हैं, इनसे क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं और कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आता है आपका vitamin A. तो सबसे पहला है vitamin A, ठीक है। इसका केमिकल नेम क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट केमिकल नेम इनके सारे के सारे जो भी हम विटामिन पढ़ेंगे इनके केमिकल नेम सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपसे एग्जाम में बार बार डायरेक्ट पूछे जाएंगे कि विटामिन बी का केमिकल नेम बताइए, विटामिन सी का केमिकल नेम बताइए। तो आप अगर वीडियो को दो से तीन बार देखेंगे तो ये आपको अपने आप याद हो जाएंगे, ठीक है। और आपकी इनकी प्रैक्टिस, जब हम इनके एमसीक्यूज लेके आएंगे उनमें भी इनके क्वेश्चंस डालेंगे, वहाँ पे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और ये आपको अपने आप याद हो जाएंगे दो से तीन बार पढ़ने के बाद, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं vitamin A में। Vitamin A का केमिकल नेम क्या है? रेटिनोल, ठीक है, रेटिनोल। Vitamin A का chemical name retinol. Vitamin A की कमी के कारण कौन सा रोग होता है, इसको जानने से पहले हम जानते हैं कि भाई हमारे शरीर में जो डब्ल्यूबीसी होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स, श्वेत रक्त कणिका कणिकाएं जो हमारे शरीर में रोगों से लड़ने का कार्य करती हैं, उनका उनके निर्माण में भी vitamin A सहायता करता है, ठीक है। तो इसकी कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी, ठीक है। इनकी कमी के कारण कौन सा रोग हो गया? रतौंधी। रतौंधी क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, रात में दिखाई नहीं देना। जीरोफ्लेथेमिया, ठीक है, जीरोफ्लेथेमिया क्या होता है? इसमें जो हमारी आंखों में आंसू आते हैं वो कौन से, उन आंखों में आंसू का बनने का कारण कौन सा विटामिन होता है? Vitamin A, ठीक है। तो हमारी अगर vitamin A की कमी हो जाएगी हमारे शरीर में तो जो हमारी आंखों में आंसू आते हैं उनकी बनने की प्रक्रिया बंद हो जाएगी। उस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? न बनना। हमारी आंखों में आंसुओं का न बनना क्या कहलाता है? जीरोफ्लेथेमिया, ठीक है। तो यह जीरोफ्लेथेमिया रोग हो जाता है हमें, अगर हमारे आंखों से आंसू नहीं आते हैं तो जीरोफ्लेथेमिया रोग हो जाता है, ठीक है। तो vitamin A की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है? जीरोफ्लेथेमिया, रतौंधी, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है।
अगला है कैरोट केराटोमलेशिया, ठीक है, केराटोमलेशिया। केराटोमलेशिया में क्या होता है, इसमें होता है आपका जवानी में ही दिखना बंद हो जाता है, ठीक है। कई बार हम देखते हैं कि बहुत से बच्चों को छोटी छोटी उम्र में ही दिखना बंद हो जाता है, तो वह कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है, vitamin A की कमी के कारण होता है, ठीक है, केराटोमलेशिया उसको बोलते हैं। इसके मतलब ये तो हो गई बीमारियां। इसके बाद पढ़ते हैं कि स्रोत, कौन सी चीज़ खाने से हमें विटा इन विटामिन की पूर्ति पूरी हो जाती है। तो इसके स्रोत क्या क्या हैं, तो सबसे पहला है गाजर, ठीक है। ये आपसे कई बार एमसीक्यूज में पूछ लेता है कि निम्नलिखित में से कौन से खाद्य पदार्थ में vitamin A ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार वैसे तो हम जैसे पढ़ेंगे दूध, अंडा, मछली का तेल, मक्खन, ये हम आगे भी देख रहे होगे आप कि बहुत से इनमें सारे विटामिन मिल ही जाते हैं, ठीक है। लेकिन मेन क्वेश्चन की मेन बात क्या है कि यहाँ पे गाजर जो है इसमें vitamin A भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि निम्नलिखित में से किस में vitamin A पाया जाता है, तो अगर गाजर ऑप्शन में है तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गाजर, ठीक है। उसके बाद दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, इन सब में vitamin A पाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका vitamin A. Chemical name retinol. इसके कारण कौन सी बीमारी हो जाती है, रतौंधी, जीरोफ्थैल्मिया, केराटोमलेशिया। इसके स्रोत क्या क्या हैं, गाजर, दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, ठीक है। ये हो गया आपका vitamin A. अब चलते हैं विटामिन बी पे। तो विटामिन बी पे हम पढ़ते हैं कि इसके कुछ पार्ट हैं, B one, B two, B six, B seven, B twelve, ठीक है। इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी बोल देते हैं इसको। तो बी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में पहला है विटामिन बी वन, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ से भी ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो विटामिन बी वन से या विटामिन बी ट्वेल्व से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इसका विटामिन बी वन का केमिकल नेम क्या है, इसका केमिकल नेम है आपका थायमीन, ठीक है। केमिकल नेम हो गया थायमीन। विटामिन बी से कौन सा रोग, बी वन से कौन सा रोग हो जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, बेरी बेरी, ठीक है। इसमें क्या होता है, हमारी जो नर्व सेल होती हैं, ये सारा का सारा नर्व से रिलेटेड होता है। जो हमारे नर्व नर्व सेल्स होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, ठीक है, उनमें कमजोरी आ जाती है। तो ये किस में होता है, विटामिन बी वन के कारण। इसके स्रोत क्या क्या हैं, अंडा, मांस, मछली एक्सेट्रा, ठीक है। जैसे कि हमने पढ़ा मछली, अंडा, मांस, दूध, घी, मक्खन, इन सब में ये सारे के सारे विटामिन पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका vitamin B one. Vitamin B one का केमिकल नेम थायमीन। इसके कारण बीमारी कौन सी होती है, बेरी बेरी। और इसके स्रोत क्या है, अंडा, मांस, दूध, मछली, ये सब, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं विटामिन बी टू में। विटामिन बी टू क्या है, राइबोफ्लेविन। इसका केमिकल नेम क्या है? राइबोफ्लेविन, ठीक है। इसके कारण कौन सी बीमारी होती है? मोतियाबिंद, मुंह के किनारों का फटना एवं सूजना। जो हमारे मुंह में जो जैसे कि यहाँ से कई बार होठों के बीच से जगह फट जाती है सर्दियों में या फिर गर्मियों में, तो वो किसके कारण होता है? विटामिन बी टू के कारण। और आंखों में मोतियाबिंद का जो कारण होता है वो भी कौन से विटामिन के कारण होता है? विटामिन बी टू के कारण, ठीक है। तो इसमें भी स्रोत क्या है इसके? यही दूध, अंडा, मांस, मछली, ठीक है, ये सब इसके स्रोत हो गए। इसका केमिकल नेम क्या है बी टू का? राइबोफ्लेविन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बी सिक्स पे, विटामिन बी सिक्स। इसका केमिकल नेम क्या है? पायरिडोक्सिन, ठीक है, पायरिडोक्सिन। इसके कारण क्या होता है? ये हमारे शरीर में खून जो होता है उसको बनाने में सहायता करता है। तो इसके कमी के कारण क्या हो जाएगा? एनीमिया, ठीक है। एनीमिया क्या होता है? जो हमारे शरीर में खून की कमी होती है उसको हम क्या बोलते हैं? एनीमिया, ठीक है। तो ये कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन बी सिक्स की कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है। ये भी किस में होता है? अंडा, दूध, मांस, मछली, इन सब में विटामिन बी सिक्स होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बी सेवन पे। बी सेवन का केमिकल नेम क्या है? बायोटीन, ठीक है। इसका, इसके कमी के कारण क्या हो जाता है? फॉलिंग ऑफ हेयर, हमारे जो बाल हैं वो झड़ने लग जाते हैं। कौन से विटामिन की कमी के कारण? विटामिन बी सेवन की कमी के कारण। ये भी किससे पूर्ति पूरी होती है इस विटामिन की भी? दूध, मांस, मछली, अंडा, ये सब खाने से इस विटामिन की भी पूर्ति पूरी हो जाती है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं vitamin B twelve, very important question, ठीक है। यहाँ से बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं विटामिन में। तो विटामिन बी ट्वेल्व का केमिकल नेम क्या है? साइनोकोबाल अमाइन, ठीक है। साइनोकोबाल अमाइन बी ट्वेल्व का केमिकल नेम हो गया, ठीक है। इसके कारण क्या होता है? जो एनीमिया का एक प्रकार होता है परनीशियस एनीमिया, ठीक है। जो हमारा रक्त होता है उसी का एक टाइप होता है, उसकी कमी के कारण जो रोग होता है उसी एनीमिया का एक टाइप है परनीशियस एनीमिया, ठीक है। ये रोग हो जाता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण। और इसके स्रोत क्या क्या हैं? अंडा, दूध, मांस, मछली, दूध, ये सब इसके विटामिन बी ट्वेल्व के स्रोत हो गए, ठीक है। यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि कौन से विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी ट्वेल्व, ठीक है। या फिर ऐसे पूछ सकता है कि विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी धातु पाई जाती है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी धातु पाई जाती है? कोबाल्ट धातु। तो ये आपका नोट कर लेना यहाँ पे कि कोबाल्ट धातु कौन से विटामिन में पाई जाती है? विटामिन बी ट्वेल्व में, ठीक है। तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट धातु धातु इसका केमिकल नेम हो गया साइनोकोबालामिन।
इसके बाद इसका कमी के कारण कौन सा रोग होता है? पर्नीशियस एनीमिया, ठीक है। दूध, अंडा, मांस, मछली ये सब खाने से इसकी पूर्ति पूरी हो जाती है। यहाँ से एक क्वेश्चन यही इंपॉर्टेंट है, कोबाल्ट धातु कौन से विटामिन पाई जाती है? बी ट्वेल्व में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विटामिन सी, ठीक है। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड, ध्यान रखना आप। इसके बाद इसके कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है? स्कर्वी रोग, ठीक है। इसमें क्या होता है स्कर्वी में? इसमें होता है जो हमारे मसूड़े होते हैं, मसूड़े होते हैं और या दांत होते हैं वो गिरने लग जाते हैं, या फिर मसूड़ों से खून निकलने लगता है, ठीक है। तो मसूड़ों से खून निकलना या फिर दांतों का गिरना कौन से विटामिन की कमी के कारण होते हैं ये सब कार्य? तो ये सब कार्य आपके विटामिन सी की कमी के कारण होते हैं, ठीक है। तो इसके स्रोत क्या है विटामिन सी के? जैसा कि हम इसका केमिकल नेम पढ़ रहे हैं एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, एसिड है इसमें, अम्ल है। तो जैसे कि हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे उसमें पढ़ेंगे कि भाई अम्ल और क्षार, ठीक है। तो उसमें अम्ल में हम पढ़ेंगे कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, तो जो भी खट्टा पदार्थ होता है उसमें विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। तो जैसा कि हम पढ़ रहे हैं आंवला, शिमला मिर्च, अमरूद, संतरा, नींबू, इन सब में क्या पाया जाता है? विटामिन सी। अगर क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से किस में सबसे ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है, और ये चार ऑप्शन दे देगा आपको, तो सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है? आंवला में, ठीक है। तो ये मैंने सारी सीरीज वाइज लिख रखी हैं, आप इनका ध्यान रखना कि कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो सबसे ज्यादा पाया जाता है आंवला में, उसके बाद शिमला मिर्च में, उसके बाद अमरूद में, उसके बाद संतरा में, उसके बाद नींबू में, ठीक है। इसमें यहाँ से विटामिन सी से दिल्ली पुलिस में एक क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट जो एग्जाम हुआ था उसमें कि दूध में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता, दूध में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता, तो दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? विटामिन सी, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। दूध में अनुपस्थित कौन सा विटामिन है? तो विटामिन सी दूध में अनुपस्थित, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके आप इसको टिक कर लेना, ठीक है, लिख लेना। तो दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? विटामिन सी, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना। यहाँ से इसका रासायनिक नेम या केमिकल नेम क्या हो गया? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। इसके बाद कौन, इसकी कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी। इसके स्रोत क्या क्या है? आंवला, शिमला मिर्च, अमरूद, संतरा और नींबू, ठीक है, दूध में अनुपस्थित होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं विटामिन डी पे, ठीक है। विटामिन डी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है और उसके स्रोत क्या है और इसका केमिकल नेम क्या है, ये सब पढ़ते हैं। तो विटामिन डी का केमिकल नेम क्या है आपका? कालीकैल्सीफेरोल, ठीक है, कालीकैल्सीफेरोल, ये इसका केमिकल नेम हो गया, ठीक है। इसकी कमी के कारण कौन से रोग होते हैं? रिकेटस, ऑस्टियोमलेशिया। तो इसमें रिकेटस में क्या होता है, जो हमारी हड्डियां होती हैं वो कमजोर हो जाती हैं, ठीक है। इसमें बताते हैं कि भाई रिकेटस में तो जो बच्चों में जो हड्डियां कमजोर हो जाती हैं वो रिकेटस रोग होता है, और जो बड़े बूढ़ों में जो कमी आ जाती है हड्डियों में, जो मतलब कमजोर हो जाती है, उसको क्या बोल दिया जाता है, ऑस्टियोमलेशिया, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए ये हमारे पैर हैं, ठीक है, तो विटामिन डी की कमी के कारण क्या हो जाएगा, जैसे आप देखते भी होंगे कि ये ऐसे ऐसे हो जाते हैं कई बार, जैसे यूं बच्चों के पैर यूं नीचे से ऐसे हो जाते हैं, आपने देखा भी होगा। तो वो कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है, विटामिन डी की कमी के कारण, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, रिकेटस या फिर ऑस्टियोमलेशिया रोग विटामिन डी की कमी के कारण हो जाता है। यह कौन से, इसके स्रोत क्या क्या हैं, क्या क्या खाने से विटामिन डी जो है उसकी पूर्ति पूरी हो जाएगी, तो मक्खन, मछली का तेल, अंडा आदि ये सब चीज़ खाने से विटामिन डी की पूर्ति पूरी हो जाती है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं Vitamin E, ठीक है। विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है, टोकोफेरोल, ठीक है। टोकोफेरोल विटामिन ई का केमिकल नेम हो गया, ठीक है। इसकी कमी के कारण क्या होता है, पुरुषों में नपुंसकता आ जाती है और स्त्रियों में बांझपन आ जाता है, ठीक है। इसकी कमी, विटामिन ई की कमी के कारण स्त्रियां मां नहीं बन पाती। तो यह सब रोग कौन से विटामिन के कारण होते हैं, विटामिन ई की कमी के कारण बांझपन और नपुंसकता रोग हो जाते हैं। बांझपन स्त्रियों में, नपुंसकता पुरुषों में, ठीक है। तो यह क्या खाने से पूरा हो सकता है, इसके स्रोत क्या क्या है, विटामिन ई की पूर्ति कौन पूरी करता है, तो अंकुरित बीजों में, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो क्या कि विटामिन ई के स्रोत क्या है, तो अंकुरित बीज आपको ऑप्शन में मिलेगा, ठीक है। अंकुरित बीजों में सबसे ज्यादा विटामिन ई की मात्रा होती है, ठीक है। तो अंकुरित बीजों में विटामिन ई पाया जाता है और हरी सब्जियों में विटामिन ई पाया जाता है, ठीक है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका विटामिन ई, ठीक है। विटामिन ई से ये क्वेश्चन बनता है कि विटामिन ई कौन से खाद्य पदार्थों में पाया जाता है, या फिर निम्नलिखित में से किस में विटामिन ई पाया जाता है, तो अंकुरित बीजों में। इसका केमिकल नेम टोकोफेरोल, ठीक है। स्त्रियां बांझ हो जाती हैं और पुरुष नपुंसक हो जाते हैं इसकी कमी के कारण। इसके बाद आता है आपका लास्ट विटामिन के, ठीक है। विटामिन के का केमिकल नेम क्या है, नेफ्थोन क्विनोन, ठीक है, नेफ्थोन क्विनोन केमिकल नेम हो गया इसका। इसकी कमी के कारण क्या होता है, रक्त का थक्का नहीं जम पाता, ठीक है। हमारे शरीर में जो रक्त का थक्का होता है वो कौन से विटामिन के कारण जमता है, विटामिन के के कारण। रक्त का थक्का क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पे चोट लग गई, आपको खून आने लग जाएंगे। अगर आपके शरीर में विटामिन के की कमी होगी तो ज़्यादा देर में आपका खून बहना बंद होगा। अगर आपके शरीर में विटामिन के की पूर्ति है, पूरी है, विटामिन के पूरा है, तो आपका रक्त का थक्का जो है या फिर रक्त जो बह रहा है वो बहुत ही जल्द बहना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब विटामिन के के कारण होता है। इसके स्रोत क्या क्या है, टमाटर, पालक, गोभी, इन सब में विटामिन के पाया जाता है, ठीक है। तो रक्त का थक्का विटामिन के से, यहाँ से विटामिन के से एक क्वेश्चन और बनता है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हमारे शरीर में बनता है, तो यह हमारे शरीर के यकृत लीवर में, ठीक है, तो Vitamin K हमारे शरीर के लीवर में बनता है, ठीक है। तो पूछे कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हमारे लीवर में बनता है, तो Vitamin K. ये हो गए आपके विटामिन्स, इनके केमिकल नेम। इनके केमिकल नेम हम एक बार जल्दी जल्दी फिर रिवाइज कर लेते हैं सब के सब, ठीक है। और ये इनकी बीमारियां हो गई, इनकी कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है, ये सोर्स स्रोत हो गए, ठीक है। तो Vitamin A का chemical name retinol, vitamin B one का chemical name thiamine, vitamin B two का chemical name riboflavin, vitamin B six का chemical name pyridoxine, vitamin B seven का बायोटिन, विटामिन बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन, ठीक है, विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन डी का कालीकैल्सीफेरोल, Vitamin E का टोकोफेरोल, Vitamin K का नेफ्थोनक्विन नेफ्थोनक्विनोन, ठीक है। और विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी धातु पाई जाती है? कोबाल्ट धातु। विटामिन सी किस में अनुपस्थित होता है? दूध में अनुपस्थित होता है, ठीक है, दूध में विटामिन सी नहीं होता। Vitamin K कहाँ पे बनता है? लीवर में, ठीक है, यकृत में। और विटामिन डी हमें कहाँ से प्राप्त होता है? सूर्य की किरणों से, ठीक है, हमारे सूर्य की जो किरणें होती है उनसे विटामिन डी प्राप्त होता है, ठीक है। <clears throat> तो ये सब क्वेश्चन हमारे विटामिन से हो गए। एक दो क्वेश्चन और बचते हैं आपके, वो और करते हैं कि विटामिन से और क्या क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले पूछा जाता है कि भाई Vitamin A की खोज किसने की, ठीक है। यहाँ पे दो तीन विटामिन है, Vitamin A बी और विटामिन सी, विटामिन डी, ठीक है। वैसे तो फंक ने इनका नाम दे दिया विटामिन और लुनिन ने इनकी खोज कर दी, लेकिन कई बार एग्जाम में देखा गया है कि स्पेशल पूछ लिया जाता है कि Vitamin A की खोज किसने की, बी की किसने की और विटामिन सी की किसने की, ठीक है। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं आपके, उनको और करते हैं। तो आपके Vitamin A और बी की खोज किसने की, तो Vitamin A और बी की खोज की आपकी मैकुलन ने, ठीक है। Vitamin A और बी की खोज मैकुलन ने, ठीक है। उसके बाद आते हैं विटामिन सी की खोज किसने की, तो विटामिन सी की खोज की हावकट ने, ठीक है। विटामिन सी की खोज किसने की? हावकट ने, हावकट ने, ठीक है। विटामिन सी की हावकट ने, Vitamin A और बी की मैकुलन ने, विटामिन सी की हावकट ने। उसके बाद पूछता है कि विटामिन डी की खोज किसने की, तो विटामिन डी की खोज की होफकिंग्स ने, ठीक है, होफकिंग्स, यहां पे लिख देता हूं होफ किंग्स, ठीक है, हॉफ किंग्स। तो ये तीन चार दो चार क्वेश्चन और बनते हैं आपके विटामिन से, आप इनका ध्यान रखना। विटामिन ए बी की खोज किसने की? मैकुलन ने। विटामिन सी की हाफ कटने, हाफ कटने सॉरी, और विटामिन डी की हाफ किंग्स ने, ठीक है। ये दो चार क्वेश्चन आपके देखे गए हैं, एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। और आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखोगे तो ऑटोमेटिक आपको ये केमिकल नेम याद हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आपको अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और आप इनको रिवाइज करना, और बहुत ही जल्द हम इनकी एमसीक्यूज की वीडियो लेके आएंगे, आपका वहाँ पे एक बार फिर से रिवाइज हो जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा कि कहाँ पे आपकी कमजोरी है, कहाँ पर आपको दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो ये थे आपके विटामिन्स। आज का हमारा टॉपिक विटामिन्स यहाँ पे पूरा होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।